हेलो बच्चों, तो आज हम डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन वाला चैप्टर देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं डाइजेशन होता क्या है। तो कॉम्प्लेक्स food सब्सटेंस का कन्वर्जन सिंपल एब्जॉर्बेबल फॉर्म में, यानी कॉम्प्लेक्स food सब्सटेंस जब कन्वर्ट हो जाता है सिंपल एब्जॉर्बेबल फॉर्म में, तो यही प्रक्रिया क्या होती है, डाइजेशन होती है। तो डाइजेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हम कॉम्प्लेक्स food सब्सटेंस होता है, जो रोटी चावल हम खाते हैं, उसको कन्वर्ट कर देते हैं सिंपल और एब्जॉर्बेबल फॉर्म में। अब देखते हैं कि कंपोनेंट ऑफ food, मतलब food के कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं। तो सबसे पहले होता है कार्बोहाइड्रेट, फिर प्रोटीन, फिर फैट, फिर विटामिन्स और उसके बाद मिनरल्स होते हैं। तो पहला carbohydrate, proteins, fat, vitamins, minerals, ETC. अब देखते हैं अब अपने हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में। तो डाइजेस्टिव सिस्टम के दो कंपोनेंट हैं, पहला तो एलिमेंट्री कैनाल होता है और दूसरा एसोसिएटेड ग्लैंड्स होती हैं। पहला एलिमेंट्री कैनाल, दूसरा associated glands. Alimentary canal में हमारे ओइसोफेगस, स्टमक, इंटेस्टाइन ईटीसी आते हैं और एसोसिएटेड ग्लैंड्स में लीवर, पेनक्रियाज और गाल ब्लैडर को रखा गया है। लीवर, लीवर, पेनक्रियाज और गाल ब्लैडर। लीवर हो गया, पेनक्रियाज हो गया, गाल ब्लैडर हो गया। अब आते हैं एलिमेंट, अब आते हैं एलिमेंट्री कैनाल पे। तो एंटीरियर ओपनिंग, जो एलिमेंट्री कैनाल का जो सबसे अगला वाला ओपनिंग होता है ना, उसको माउथ बोलते हैं। माउथ को हम ओरल कैविटी या बकल कैविटी भी कहते हैं। और जो लास्ट वाला यानी पोस्टीरियर होता है, जो पोस्टीरियर ओपनिंग लास्ट वाला, उसको हम एनस कहते हैं। क्या बोलते हैं? एनस कहते हैं। यानी खाना जाता है माउथ में, एनस के थ्रू बाहर हो जाता है पचने के बाद। ओरल कैविटी क्या कंसिस्ट करता है? Tongue, teeth and salivary gland, यानी जीभ हो गई, हमारा दांत हो गए और सलाइवरी ग्लैंड्स हो गई। अब आते हैं, अब आते हैं टूथ पे। टूथ हमारे दांत तीन प्रकार के मेनली होते हैं, पहला थीकोडोंट, दूसरा दिफायोडोंट और तीसरा हेट्रोडोंट। तो अब देखते हैं कि थीकोडोंट क्या होते हैं। तो थीकोडोंट वे दांत होते हैं तो इम्बेडेड होते हैं किसमें? सॉकेट्स में, जो इम्बेडेड होते हैं सॉकेट ऑफ the जा में। वो अब आते हैं दिफायोडोंट पे। दिफायोडोंट मेनली मैमल्स में पाया जाता है, जो कि दो प्रकार के टीथ होते हैं, मिल्क या डेसीडियस टीथ और दूसरा होता है परमानेंट टीथ। पहला हो गया मिल्क या डेसीडियस टीथ और दूसरा होता है परमानेंट, परमानेंट टीथ। अब आते हैं हेट्रोडोंट डेंटिशन पे, जो कि इसमें चार प्रकार के टीथ आते हैं, इंसीजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर। इंसीजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर। इंसीजन, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर। अब आते हैं प्रीमोलर पे। तो प्रीमोलर क्या होता है कि चाइल्ड्स में जो बच्चे होते हैं ना, पाँच साल के, चार साल के, उस उनमें ये प्रीमोलर एब्सेंट होता है। ये नीट में क्वेश्चन पूछा भी जाता है। अब आ जाते हैं अपने टीथ के फार्मूला पे। तो टीथ का फार्मूला क्या होता है? तो एडल्ट के लिए देखें तो इक्कीस तेईस बटा इक्कीस तेईस इंटू टू कर देते हैं। इस टू का गुणा ना इस वाले, इस मतलब ऊपर वाले कंपोनेंट में करेंगे, फिर नीचे वाले में करेंगे और जान लेंगे। उसके बाद बच्चों के लिए होता है, किड्स के लिए इक्कीस दो बटा इक्कीस दो इंटू टू, ये आप याद कर सकते हैं सिंपल सा। एक है इक्कीस तेईस बटा इक्कीस तेईस इंटू टू, एक होता है इक्कीस जीरो दो बटा इक्कीस जीरो दो इंटू टू। तो इक्कीस जीरो दो बटा इक्कीस जीरो दो इंटू टू किड्स के लिए है और इक्कीस तेईस बटा इक्कीस तेईस इंटू टू एडल्ट्स के लिए होता है। जो इक्कीस तेईस है और इक्कीस जीरो दो है ना, अपर जा में पाए जाते हैं, हमारे ऊपर वाला जो जा होता है उसमें पाए जाते हैं। और जो इक्कीस तेईस और इक्कीस जीरो दो वाला जो नीचे वाले जा में पाए जाते हैं।
आते हैं, नोट कर लो अब, hard surface of teeth enamel, जो जो टीथ का हमारा हार्ड सरफेस होता है, हार्ड सरफेस होता है इनेमल से बना होता है। जो हमारे टीथ का हार्ड सरफेस होता है वो इनेमल से बना होता है। यहाँ पे थोड़ी सी गलती हो गई है, ये वाला जो हम दिखाए हैं ना इक्कीस तेईस और नीचे इक्कीस जीरो दो, वो लोअर जा में पाए जाते हैं। आते हैं टंग। टंग किससे अटैच होती है? सरफेस ऑफ ओरल कैविटी, यानी जो नीचे वाला ओरल कैविटी होती है उससे हमारा टंग क्या होती है? जुड़ी होती है। और किसके द्वारा जुड़ी होती है? फ्रेनुलम के द्वारा। तो जो हमारी टंग होती है वो सरफेस की ओरल कैविटी से जुड़ी, जुड़ल जुड़ी होती है फ्रेनुलम के द्वारा। आते हैं टंग के अपर सरफेस में पैपिली पाई जाती है। क्या पाई जाती है? पैपिली पाई जाती है, जो कि टेस्ट बड कंटेन करती है। जो हमारा सरफेस होता है उसका ऊपरा सरफेस में पैपिली पाई जाती है, जो कि टेस्ट बड को कंटेन करती हैं, रखती हैं। आते हैं अब हम फेरिंग्स पे। तो फेरिंग्स क्या होता है? कॉमन पैसेज होता है food और एयर के लिए। किसके लिए? food और एयर के लिए, यानी food और एयर दोनों के लिए कॉमन पैसेज होगा। इसी से food भी जाएगा और एयर भी जाएगी। आते हैं ट्रैकिया पे। तो ट्रैकिया को हम वाइंड पाइप के नाम से जानते हैं, जो कि फेरिंग्स में खुलता है। आते हैं, देखो ये नीचे वाला ग्लोटिस है, ऊपर वाला ये ढक्कन जो बना है ईपीग्लोटिस है। तो ग्लोटिस क्या, ईपीग्लोटिस क्या करता है? ग्लोटिस में खाना को जाने से रोकता है, यानी भोजन इसके अंदर न चला जाए, इस, इसी को रोकता है। इसीलिए कभी कभी खाते हैं तो देखते हैं हम लोग खांसी उंसी आने लगती है इसी की वजह से। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं ओइसोफेगस के। ओइसोफेगस किस में जाके खुलता है? स्टमक में। सबसे पहले माउथ, माउथ के बाद ओइसोफेगस आ जाएगा, ओइसोफेगस जाके स्टमक में खुलता है। तो जो हमारा ये क्या है? ओइसोफेगस है, और ये हमारा स्टमक हो गया। तो, तो ये किस में खुलता है? स्टमक में। स्टमक कैसा होता है? J shape bag like structure होता है। कैसा होता है? J shape bag like structure होता है। ओइसोफेगस जाके हमारे पेट में खुलता है, और जहाँ पे जुड़ा रहता है उससे वहाँ पे एक वाल पाई जाती है जिसे ओइसोफेंजियल वाल बोलते हैं, जो कि जो कि बैक फ्लो को बचाता है, मतलब पेट से खाना ओइसोफेगस में ना जाए। कभी कभी चला भी जाता है, जिसे उल्टी हम बोलते हैं, वोमिटिंग होने लगता है। उसके बाद जो पेट का अगला हिस्सा जाके जुड़ा होता है स्मॉल इंटेस्टाइन के फर्स्ट भाग से, जिसको हम ड्यूडेनम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ड्यूडेनम बोलते हैं। अब पेट से खाना जाएगा ड्यूडेनम में, तो यहाँ पे भी एक वाल्व पाई जाती है, जिसे पाइलोरिक स्फिंक्टर कहते हैं। जिसको क्या बोलते हैं? पाइलोरिक स्फिंक्टर कहते हैं। आते हैं हमारे स्टमक पे। स्टमक में चार पार्ट होते हैं, एक होता है कार्डियक, एक होता है कार्डियक फंडस बाइलोरी बॉडी और पाइलोरी, कार्डियक फंडस बॉडी और पाइलोरी। तो ये वाला जो भाग होता है ये क्या होता है? कार्डियक होता है, ऊपर वाला फंडस हो गया, ये वाला जो हो गया इसकी बॉडी हो गई, या नीचे वाला क्या हो गया? पाइलोरिक हो गया। तो यहाँ पे क्या पाई जा, यहाँ पे क्या पाया जा रहा था? ओइसोफेंजियल स्फिंक्टर पाया जा रहा था, और यहाँ पे क्या पाया जा, पाया जा रहा था? पाइलोरिक स्फिंक्टर पाया जा रहा था। तो जो पाइलोरिक होता है वो किसमें खुलता है? जो ये पाइलोरिक वाला भाग है ना, ये वाला पाइलोरिक वाला भाग ये किसमें खुलता है? ड्यूडेनम में, स्मॉल इंटेस्टाइन के फर्स्ट भाग में। अब आते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन पे। स्मॉल इंटेस्टाइन में तीन पार्ट्स होती हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन में तीन पार्ट्स होती हैं, पहला ड्यूडेनम, दूसरा जेजुनम और तीसरा इलियम। पहला ड्यूडेनम, दूसरा जेजुनम, तीसरा इलियम। ऐसे ही आप लाइन वाइज याद कर लीजिए, लाइन वाइज याद कर लीजिए, ड्यूडेनम, जेजुनम और इलियम।
ड्यूडेनम क्या होता है? सी शेप का होता है। कैसा होता है? सी शेप का होता है। जेजुनम क्या होता है? लॉन्ग कॉइल्ड होता है, मतलब थोड़ा लंबा होता है और कॉइल्ड होता है। और इलियम क्या होता है कि हाईली कॉइल्ड होता है, बहुत सारा कॉइल्ड होता है। ओपन इन लार्ज इंटेस्टाइन, और इलियम क्या होता है? जाके लार्ज इंटेस्टाइन में खुलता है। और ड्यूडेनम किससे जुड़ा होता है? पेट से जुड़ा होता है, पाइलोरिक वाले भाग से। अब आते हैं हम लार्ज इंटेस्टाइन पे। लार्ज इंटेस्टाइन में तीन भाग होते हैं, पहला सीकम, दूसरा कॉलम और तीसरा रेक्टम। पहला सीकम, दूसरा कॉलम और तीसरा रेक्टम। तो सीकम, सीकम क्या करता है? सिम्बायोटिक एसोसिएशन करता है साथ ई कोलाई बैक्टीरिया के साथ। अब आते हैं कॉलन पे। कॉलन में चार भाग होते हैं, एक होता है असेंडिंग जो ऊपर की तरफ जाता है, फिर एक होता है ट्रांसवर्स, फिर होता है एक डिसेंडिंग और एक होता है सिग्मॉइड जो कि आगे किससे जाके जुड़ जाएगा? रेक्टम से जाके जुड़ जाता है। तो पहला हो गया caecum, colon and rectum, colon चार हो, कॉलन चार हो गए, ascending colon, transverse colon, descending colon और सिग्मॉइड कॉलन। अब आते हैं रेक्टम पे। तो रेक्टम क्या होता है? ओपन इन एनस। रेक्टम हमारा ओपन में खुलता है। रेक्टम कहाँ खुलता है? ओपन में खुलता है। स्टोर फीकल मैटर, और रेक्टम फीकल मैटर को क्या करता है? स्टोर करता है, जो कि हम पच जाता है भोजन, जो लास्ट में उसी को स्टोर करता है और एनस में खुलता है। आते हैं wall of alimentary canal. Alimentary canal में कितनी लेयर्स पाई जाती हैं? चार, चार लेयर्स पाई जाती है हमारे स्टमक से लेके हमारे एनस तक, चार लेयर्स पाई जाती हैं, माउथ, माउथ, माउथ टू लेकर एनस तक, माउथ से एनस तक। पहला होता है सिरोसा, दूसरा मस्कुलरी, तीसरा सब म्यूकोसा और चौथा म्यूकोसा। तो सिरोसा क्या होती है? थिन मिजोथिलियम की बनी होती है। किसकी? मिजोथिलियम की बनी होती है। और मस्कुलरीज में दो, एक इनर, इनर वाला, इनर और आउटर में दो भागों में बांटा गया है मस्कुलरीज को, एक इनर में एक आउटर में। तो इनर सर्कुलर और outer longitudinal, inner circular outer longitudinal. और ये स्मूथ मसल से बनी होती है। किससे बनी होती है? स्मूथ मसल से, जो कि इनवॉलेंट्री होती हैं। अब आता है, अब आते हैं सब म्यूकोसा पे। सब म्यूकोसा क्या होती है? लूज कनेक्टिव टिश्यू से बनी होती है, लूज कनेक्टिव टिश्यू से बनी होती है। और म्यूकोसा या पेट में रूगी का फॉर्मेशन करती है, जो कि एब्जॉर्प्शन में हेल्प करती है। रूगी हमारे क्या करती है? एक जैसे रुआ होता है, बाल होता है ना, वैसे स्ट्रक्चर होती है, पतली पतली निकली होती है, सब कांटे के जैसे समझो। वही रूगी क्या करती है? एब्जॉर्प्शन में हेल्प करती है। अब आते हैं, नोट कुछ कर लो आप लोग। सब म्यूकोसा लेयर में ही नर्व, ब्लड वेसल्स और लिम्फ वेसल्स होती हैं। जो सब म्यूकोसा हमारी लेयर होती है ना, जो सब म्यूकोसा लेयर थी तीसरी वाली, उसी में क्या होती है? नर्व्स, ब्लड वेसल्स और लिम्फ वेसल्स होते हैं। म्यूकोसा ही स्मॉल इंटेस्टाइन में विलाई फिर माइक्रोविलाई बनाता है। अब जो म्यूकोसा था तो पेट में क्या बना रहा था? रुगी बना रहा था। वैसे ही स्मॉल इंटेस्टाइन में विलाई बनाता है और विलाई से बहुत सारी स्ट्रक्चर्स बनती हैं जिसे माइक्रोविलाई कहते हैं। माइक्रो मतलब छोटा, ये विलाई से भी छोटी होती है और जो कि सरफेस एरिया को बढ़ाती है एब्जॉर्प्शन के लिए। जितना ज़्यादा सरफेस एरिया होगा उतना ज़्यादा क्या होगा? एब्जॉर्प्शन अच्छे से होगा। अब आते हैं लैक्टियल्स, देखते हैं क्या होता है। यहाँ पे लैक्टियल्स हम देखे हैं ना, यहाँ पे देखे हैं कि नहीं देखे हैं? नहीं, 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 नहीं देखे हैं, नहीं देखे अभी। आ जाओ लैक्टियल्स पे देखते हैं। लैक्टियल्स, विलाई, कैपिलरीज और लिम्फ वेसल। जो हमारी विलाई होती है स्मॉल इंटेस्टाइन में, उन्हीं के अंदर क्या होती हैं? कैपिलरीज होती हैं और लिम्फ वेसल्स होती हैं, तब इसको हम लैक्टियल्स बोल देते हैं। यदि विलाई में क्या है? कैपिलरी है और लिम्फ वेसल है। यदि विलाई में कैपिलरी और लिम्फ वेसल्स आ जानी है तो उसी को हम क्या बोल देंगे, लैक्टियल्स बोलते हैं। अब आते हैं इंटेस्टाइनल म्यूकोसा एपिथेलियम। इंटेस्टाइनल में जो म्यूकोसा पाई जा रही है ना, वही एपिथेलियम के बारे में बात करते हैं। हैव गोबलेट सेल्स, जो म्यूकोसल एपिथेलियम होती है ना, उसमें गोबलेट सेल्स पाई जाती हैं। कौन सी सेल्स होती हैं? गोबलेट सेल्स, जो क्या सेक्रेट करती है? म्यूकस। गोबलेट सेल्स क्या सेक्रेट करती है? म्यूकस। ये क्वेश्चन पूछ देता है कि गोबलेट सेल्स क्या सेक्रेट करती है? म्यूकस। और कहाँ की होती है? तो मीजोथीलियम वाली, मतलब इंटेस्टाइनल म्यूकोसा में पाई जाती है गोबलेट सेल्स, जो कि म्यूकस सेक्रेट करती है। म्यूकस किसमें हेल्प करता है? लुब्रिकेशन में हेल्प करता है। किसमें हेल्प करता है? लुब्रिकेशन में हेल्प करता है। आते हैं, देखो ये विलाई है, ये विलाई है, दो विलाई है कि नहीं? तो इस, इसी विलाई के अंदर लैक्टियल्स हो गया, नर्व वेसल्स पाई जाती हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में, इन्हीं विलाई के अंदर पाई जाती हैं। तो देखो दो विलाई के बीच में जो जगह होता है उसे क्रिप्ट्स ऑफ लीवर कुहन बोला जाता है, क्रिप्ट्स ऑफ लीवर कुहन बोला जाता है। मेड अप ऑफ म्यूकोसा, किससे बनी होती है? म्यूकोसा से बनी होती है। जो क्रिप्ट्स ऑफ लीवर के होती है म्यूकोसा से बनी होती है। अब नोट कर लो, ये चारों लेयर शरीर के अलग अलग भाग में मॉडिफिकेशंस दिखाई जाती है। शायद उन्नीस उन्नीस का दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन शायद इसे पूछा गया, पहले पूछा गया है, प्रीवियस ईयर लगाओगे तो आपको पता चलेगा। ये चारों लेयर्स क्या करती हैं? शरीर के अलग अलग भाग में डिफरेंट मॉडिफिकेशंस को दिखाती हैं। अब आते हैं डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के बारे में। डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के बारे में, किसके बारे में? डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के बारे में। डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के बारे में तो डाइजेस्टिव ग्लैंड्स में सलाइवरी ग्लैंड आता है, लीवर आता है, गाल ब्लैडर आता है और पेनक्रियाज आता है। तो सबसे पहले देखते हैं सलाइवरी ग्लैंड, जो कि हमारे माउथ में पाया जाता है। तीन पेयर होता है। कितना पेयर होती है? तीन पेयर होती है। एक होती है पैरोटाइड, एक होती है पैरोटाइड, एक होती है सब मैक्सिलरी या सब मैंडिबल, और एक होती है सब लिंगुअल। सब लिंगुअल पैरोटाइड कहाँ? चिक में। और सब मैक्सिलरी या सब मैंडिबल कहाँ पाई जाती है? इस इनके डक्ट को क्या बोलते हैं? वाट, वार्टन्स डक्ट। सब मैक्सिलरी या सब मैंडिबल के डक्ट को हम वार्टन्स डक्ट के नाम से जानते हैं और निचले जबड़े में पाई जाती है, लोअर जा में पाई जाती है। अब सब लिंगुअल पे आते हैं। सब लिंगुअल डक्ट, सब लिंगुअल डक्ट क्या करता है? इससे जो डक्ट निकलती है, इसमें जो डक्ट जुड़ी होती है डक्ट ऑफ रिनिवस बोलते हैं। तो सब लिंगुअल को डक्ट को हम डक्ट ऑफ रिनिवस बोलते हैं, सब मैक्सिलरी को वार्टन्स डक्ट के नाम से जाना जाता है। पैरोटाइड चिक में पाई जाती है, ये याद कर लीजिएगा आप। अब आते हैं सलाइवरी ग्लैंड के बारे में। तो सलाइवरी ग्लैंड क्या सेक्रेट करती है? सलाइवा। और सलाइवा के अंदर क्या होता है? सलाइवरी एमाइलेज एक एंजाइम होता है और एक लाइसोजाइम एंजाइम होता है। यानी सलाइवा जो सेक्रेट होता है उसके अंदर दो एंजाइम्स होती हैं, एक होता है सलाइवरी एमाइलेज, दूसरा होता है लाइसोजाइम। लाइसोजाइम। आते हैं हम स्टार्च। जैसे जब भोजन पचता है, मान लो हम कोई आलू वालू खाते हैं तो उसमें स्टार्च या कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है ना, तो उसको पचाने के लिए उस पर काम करता है सलाइवरी एमाइलेज। जैसे चीनी खाए हम लोग तो उसमें क्या पाए, उस, उसके ऊपर काम करेगा सलाइवरी एमाइलेज। हमारे माउथ में जब चीनी खाएंगे तो उस समय काम करेगा सलाइवरी एमाइलेज स्टार्च में, और उसे कन, कन, उसे कन्वर्ट करेगा, कर देगा मल्टोज में। उसे किस में कन्वर्ट कर देगा? मल्टोज में। मल्टोज पे काम करता है मल्टेज, मल्टोज पे काम करता है मल्टेज, ग्लूकोज और ग्लूकोज बना देता है। तो सलाइवरी ग्लैंड देख लिया आप लोग। सलाइवरी ग्लैंड क्या सेक्रेट करते हैं? दो एंजाइम्स, सलाइवरी एमाइलेज और लाइसोजाइम। स्टार्च पे काम करता है हमारा सलाइवरी एमाइलेज जो कि मल्टोज बनाता है, और मल्टोज पे एक एंजाइम काम करती है मल्टेज। आप याद कर लीजिए, जहाँ पे ओ है ना, यहाँ पे एल कर दीजिए, ओ के स्थान पे ए कर दीजिए, एज बना दीजिए, तो वो एंजाइम को पचाने वाला बन जाएगा, मतलब इसको पचाने वाला वो चीज़ बन जाएगा, वो एंजाइम बन जाएगा। तो मल्टोज पे काम किया मल्टेज, जिससे क्या बना? ग्लूकोज और ग्लूकोज बना। आते हैं लाइसोजाइम। लाइसोजाइम क्या होता है? एंटी बैक्टीरियल होता है, यानी बैक्टीरिया को मारने का काम करता है, एंटी बैक्टीरियल होता है। लाइसोजाइम क्या करता है? एंटी बैक्टीरियल होता है। आते हैं अब हम लीवर पे, लीवर पे, लीवर पे।
लीवर क्या होती है? सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड होती है। इसका वेट कितना होता है? एक दशमलव दो से एक दशमलव पाँच किलोग्राम, यानी बारह सौ से पंद्रह सौ ग्राम, यानी one point two to one point five kilogram होता है। फाउंड इन एब्डोमिनल कैविटी, कहाँ पाई जाती है? एब्डोमिनल कैविटी में पाई जाती है। लीवर हमारी कहाँ पाई जाती है? एब्डोमिनल कैविटी में पाई जाती है। लीवर, लीवर में दो लोब्स होते हैं, लेकिन एक ही लोब का नाम यहाँ पे हम लिखे हैं, हिपैटिक लोब्स। क्या बोलते हैं इनको? Hepatic lobe. लीवर के पास कितने लोब होते हैं? दो। उस, इसमें एक ही लोब का हम नाम लिखे हैं, हिपैटिक लोब। हिपैटिक लोब के पास हिपैटिक सेल्स होती हैं, हिपैटिक सेल्स होती हैं जो कि क्या, हिपैटिक सेल्स क्या सेक्रेट करती हैं? बाइल जूस सेक्रेट करती हैं। हिपैटिक सेल्स क्या सेक्रेट करती हैं? Bile juice. Hepatic cells bile juice secrete करती हैं। और जो हिपैटिक लोब्यूल्स होते हैं ना, हिपैटिक लोब होता है ना, वो स्ट्रक्चरल और फंक्शन यूनिट होता है लीवर का। जैसे हमारे न्यूरल सिस्टम में न्यूरॉन होता है स्ट्रक्चरल और फंक्शन यूनिट, वैसे ही लीवर में क्या होता है? हिपैटिक लोब्स होते हैं जो कि स्ट्रक्चरल और फंक्शन यूनिट होते हैं लीवर का। गाल ब्लैडर क्या स्टोर करता है? बाइल स्टोर करता है। अब जो हिपैटिक सेल्स थी वो क्या बना दी? Bile, bile juice. अब बाइल जूस कहाँ जाके स्टोर हो जाएगा? गाल ब्लैडर में। गाल ब्लैडर से एक डक्ट निकलता है जिसे हम सिस्टिक डक्ट के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? उसको हम सिस्टिक डक्ट के नाम से जानते हैं। अब आते हैं यहाँ पे लीवर, और यहाँ पे क्या है? गाल ब्लैडर। तो लीवर से जो निकला है उसे हिपैटिक डक्ट, और जो गाल ब्लैडर से निकला है उसे सिस्टिक डक्ट। यहाँ पे लीवर में क्या बनता है? बाइल बनता है और आके यहाँ पे गाल ब्लैडर में इकट्ठा रहता है। तो यहाँ से हिपैटिक डक्ट निकला, यहाँ से सिस्टिक डक्ट निकला। हिपैटिक और सिस्टिक मिल के क्या बनाते हैं? Common bile, common bile duct. क्या बनाते हैं? Common bile duct, common bile duct. अब इधर आता है पेनक्रियाज, पेनक्रियाज से निकलता है पेनक्रियाटिक डक्ट। अब पेनक्रियाटिक डक्ट और कॉमन बाइल डक्ट एक दूसरे से मिलके क्या बना लेते हैं? हिपैटो पेनक्रियाटिक डक्ट, जो कि जाके खुलता है ड्यूडेनम वाले भाग में। किसमें खुलता है? ड्यूडेनम में, जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन का पहला भाग होता है। अब यहाँ पे एक ना स्फिंचर पाया जाता है जो कि एक वाल्व होता है जो कि बैक फ्लो को यहाँ भी रोकने का काम करता है। तो इसको हम बोलते हैं स्फिंचर ऑफ ओडाई। क्या बोलते हैं? Sphincter of Oddi, sphincter of Oddi, sphincter of Oddi. अब आते हैं food digestion. Food digestion mechanical, mechanical और केमिकल दो प्रोसेस होता है। जब हमारा food का डाइजेशन होता है ना, दो प्रोसेस होता है, दो प्रक्रियाएं होती है। उससे एक मैकेनिकल प्रक्रिया हो जाएगी, एक केमिकल हो जाएगा। मैकेनिकल में क्या करेंगे? हम मैस्टिकेट करेंगे food को, यानी मैस्टिकेशन ऑफ food, यानी जो हम भोजन है उसको पहले दांत से चबाएंगे। इसमें हमारा दांत भी मिक्सिंग का काम करता है, जीभ भी मिक्सिंग, या दांत तो काटने का काम कर देगा और जीभ हमारी जो होगी टंग होगी मिक्सिंग का काम करेगी। तो मैस्टिकेशन ऑफ food में और स्वेलिंग मतलब घोटने में भी सहायता करते हैं। food, food में मिक्स यदि सलाइवा हो जा रहा है तो उसको हम बुलस बोल देते हैं। यदि food हम भोजन को क्या किए, थोड़ा एक रोटी लिए उसमें से थोड़ा सा तोड़ के खाए तो मुंह में जो रोटी गया है ना उसके साथ यदि सलाइवा मिल जाता है तो उसको हम बुलस बोल देते हैं। क्या बोलते हैं? बुलस बोलते हैं। बुलस कहाँ जाता है? डिग्लूटिशन होता है बुलस का कहाँ? ओइसोफेगस में। ओइसोफेगस से कहाँ जाएगा? स्टमक में। अब स्टमक में जाने के बाद वहाँ से चार से पाँच घंटा स्टोर रहता है। हमारा जो भोजन होता है पेट में जाने के बाद चार से पाँच घंटा स्टोर रहता है। अब आते हैं पेरिस्टालसिस। एक पेरिस्टालसिस नाम दिया है, इसमें बहुत जगह टर्म दिया है पेरिस्टालसिस। तो भोजन एक मूवमेंट के द्वारा माउथ से एनस तक जाता है। भोजन हम जो माउथ में लेते हैं वो एनस तक जाता है ना, तो एक मूवमेंट होती है। क्या होती है? एक मूवमेंट होती है जिसे हम पेरिस्टालसिस कहते हैं। वो मूवमेंट क्या कहलाती है? पेरिस्टालसिस कहलाती है। सलाइवा के, सलाइवा के अंदर तो एंजाइम्स थे दो, सलाइवरी एमाइलेज और लाइसोजाइम। उसके साथ साथ उसमें इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं जैसे कि sodium, potassium ion, sodium ion, potassium ion, chlorine हो गया, S C O three minus हो गया, ई टी सी।
अब आगे, अब आगे आते हैं हम लोग कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट या स्टार्च। जो माउथ, जैसे हम चीनी खा रहे हैं मुंह में ना, तो उसको, उसका पाचन कितना, मतलब मुंह में खाते हैं, मतलब खाते हैं, इस समझ लो सिंपल सा खाते हैं। जो कार्बोहाइड्रेट या स्टार्च है उसको हम माउथ में जब लेते हैं तो उसमें थर्टी परसेंट चीनी बच जाता है। मान लो सौ किलो जब चीनी खाओगे ना तो उसमें से थर्टी किलो जो चीनी रहेगा वो माउथ में ही पच जाएगा। स्टार्च, स्टार्च की बात करते हैं, स्टार्च, वही स्टार्च जो कार्बोहाइड्रेट या स्टार्च, स्टार्च पे काम करता है सलाइवरी एमाइलेज, जिसका पीएच होता है सिक्स पॉइंट एट। और स्टार्च होता है ना उसका सलाइवरी, सलाइवरी एमाइलेज उस पर काम करेगा जिसका पीएच होता है सिक्स पॉइंट एट और कन्वर्ट कर देगा मल्टोज में। तो स्टार्च किस में कन्वर्ट हो जाएगा? मल्टोज में सलाइवरी एमाइलेज के द्वारा। इसका पीएच कितना होता है? Six point eight. स्टमक, हमारा पेट होता है ना, उसमें कौन सी लेयर पाई जाती है? म्यूकोसा। म्यूकोसा क्या कंटेन करती है? गैस्ट्रिक ग्लैंड्स। हमारे पेट की जो लेयर होती है अंदर वाली म्यूकोसा आती है, म्यूकोसा क्या कंटेन करती है? Gastric glands. अब गैस्ट्रिक ग्लैंड्स तीन प्रकार की होती है। जो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स होती हैं तीन प्रकार की होती है, mucus neck cells, peptic chief cells, parietal oxyntic cells. जो म्यूकस नेक सेल्स पहली वाली होगी वो सिक्रेट करेगी म्यूकस, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद कर लो, एकदम रट लो। म्यूकस नेक सेल्स क्या सिक्रेट करती है? म्यूकस। म्यूकस नेक सेल्स क्या सिक्रेट करेगी? म्यूकस। देखो नाम में म्यूकस है तो सिंपल सा म्यूकस सिक्रेट कर दो। पेप्टिक या चीफ सेल्स क्या सिक्रेट करेगी? पेप्सिनोजन, जो कि एक प्रो एंजाइम होता है। प्रो एंजाइम मतलब इनएक्टिव एंजाइम होता है, अगर जहाँ भी प्रो लगा हो ना समझ लो इनएक्टिव है। तो क्या सिक्रेट करता है? पेप्टिक या चीफ सेल्स पेप्सिनोजन सिक्रेट करता है, जो कि इनएक्टिव एंजाइम होती है। अब आते हैं तीसरा नंबर पे पेरिएटल और ऑक्सिंटिक सेल, जो कि एचसीएल सिक्रेट करता है, इंट्रिंसिक फैक्टर। जो इंट्रिंसिक, इंट्रिंसिक फैक्टर होते हैं ना वो विटामिन बी ट्वेल्व होता है, उसको पचाने में सहायता करते हैं, एब्जॉर्प्शन में सहायता करते हैं शायद उसके। तो पेरिएटल या ऑक्सिंटिक सेल एचसीएल और इंट्रिंसिक, इंट्रिंसिक फैक्टर सिक्रेट करते हैं। अब सबसे पहले देखते हैं पेप्सिनोजन। जो पेप्सिनोजन एक्टिव है ना उस पर एचसीएल काम करके उसको एक्टिव पेप्सिन में कन्वर्ट कर देगा। किसमें कन्वर्ट कर देगा? पेप्सिन में। जो पेप्सिनोजन हमारा एंजाइम है, पेप्सिनोजन है, उस इनएक्टिव फॉर्म में है, उस पर एचसीएल काम करके पेप्सिन में कन्वर्ट कर देगा। अब यह पेप्सिन एंजाइम किस पे काम करेगा? प्रोटीन पे, और उसको कन्वर्ट कर देगा प्रोटियोज, पेप्टाइड्स या पेप्टोन्स में। यानी प्रोटीन पे काम करेगा पेप्सिन, उसको कन्वर्ट कर देगा प्रोटियोजेज, पेप्टाइड्स और पेप्टोन्स में। आ जाते हैं food. food, food के साथ यदि एचसीएल मिक्स हो जाता है तो क्या बनता है? काइम बनता है। क्या बनता है? काइम बनता है। भोजन हमारे पेट में गया ना, वहाँ पे एचसीएल मिक्स होगा, एक से डेढ़ लीटर एक दिन में सिक्रेट होता है। कितना? एक से डेढ़ लीटर एचसीएल सिक्रेट होता है हमारे शरीर में डेली। तो वो क्या बन जाएगा? काइम बन जाएगा। भोजन के साथ एचसीएल मिल जा रहा है, मिल जा रहा है तो उसे काइम बोलेंगे। एक तो हम बुलस बोल रहे थे जब सलाइवा मिल जा रहा था, यहाँ पे एचसीएल मिल जा गया, मिल गया तो उसके हम क्या बोले? काइम बोल रहे हैं। एचसीएल का पीएच वन पॉइंट एट होता है, जो कि बहुत ही एसिडिक है, जो कि डैमेज कर सकता है स्टमक वाल को। पीएच इसका कितना होता है? वन पॉइंट एट होता है, जो कि बहुत ही एसिडिक है या डैमेज कर सकता है हमारे स्टमक वाल को। इससे प्रोटेक्ट करने के लिए म्यूकस और बाइकार्बोनेट्स क्या करते हैं? हेल्प करते हैं। म्यूकोसा लेयर से म्यूकस सेक्रेट होता है और बाइकार्बोनेट्स भी होते हैं जो कि इसको प्रोटेक्ट करते हैं। मिल्क, जो हमारे किड्स में मिल्क होता है ना, उसको डाइजेस्ट करता है कौन? रेनिन। तो मिल्क को कौन डाइजेस्ट करेगा? रेनिन। गैस्ट्रिक जूस में रेनिन और लाइपेज होते हैं। गैस्ट्रिक जूस में क्या होते हैं? रेनिन और लाइपेज दोनों होते हैं। गैस्ट्रिक जूस में रेनिन और लाइपेज दोनों होते हैं। अब आते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में बाइल, पेनक्रियाटिक जूस और इंटेस्टाइनल जूस। ये सब याद करने के लिए आपको इसमें कोई कंसेप्ट ज़्यादा नहीं है, याद करना है। स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या बाइल, पेनक्रियाटिक, इंटेस्टाइनल जूस तीनों मिलते हैं। जब हमारा भोजन इंटेस्टाइन में जाता है ना स्मॉल इंटेस्टाइन, तो उस समय वहाँ पे बाइल भी मौजूद होता है, पेनक्रियाटिक जूस भी मौजूद होता है, इंटेस्टाइनल जूस भी मौजूद होता है। पेनक्रियाटिक जूस के अंदर क्या क्या होते हैं? ट्रिप्सिनोजन, काइमोट्रिप्सिनोजन, कार्बोक्सीपेप्टाइडेजेज, एमाइलेज, लाइपेज और न्यूक्लिएज। ट्रिप्सिनोजन, काइमोट्रिप्सिनोजन, प्रो कार्बोक्सीपेप्टाइडेजेज, एमाइलेजेज, लाइपेजेज और न्यूक्लिएजेज। इंट्रोकाइनेज, इनको इंट्रोकाइनेज एक एंजाइम होती है जो कि इंटेस्टाइनल म्यूकोसा के द्वारा सेक्रेट की जाती है। इंट्रोकाइनेज क्या होती है? एक एंजाइम होती है जो कि इंटेस्टाइनल म्यूकोसा के द्वारा सेक्रेट की जाती है। अब जो एक ट्रिप्सिनोजन होता है, इनएक्टिव होता है या प्रो होता है, जो ट्रिप्सिनोजन होता है ना, उस पर काम करता है इंट्रोकाइनेज। ट्रिप्सिनोजन पे काम करेगा इंट्रोकाइनेज, उसको कन्वर्ट कर देगा ट्रिप्सिन में, उसको कन्वर्ट कर देगा ट्रिप्सिन में। तो जो ट्रिप्सिनोजन है उस पर काम करेगा इंट्रोकाइनेज और उसको कन्वर्ट कर देगा ट्रिप्सिन में, जो कि एक्टिव फॉर्म में होता है। पहले तो इनएक्टिव था, बाद में क्या कौन सा फॉर्म में आ जाता है, एक्टिव फॉर्म में आ जाता है। अब आते हैं बाइल जूस। बाइल जूस क्या कंटेन करता है? बाइल पिगमेंट, साल्ट्स, कोलेस्ट्रॉल और नो एंजाइम्स, बट नो एंजाइम्स। ये इंपॉर्टेंट कर लीजिए, ये याद कर लीजिए आप, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला। क्या कि बाइल जूस में क्या होता है? बाइल पिगमेंट होते हैं, साल्ट होते हैं, बाइल कोलेस्ट्रॉल होता है, लेकिन एंजाइम नहीं होते हैं। बाइल पिगमेंट दो, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन। फैट, फैट पे काम किया बाइल, फैट पे कौन काम किया? बाइल, और उसको क्या कर दिया? इमल्सीफाई कर दिया और क्या बना दिया? मिसेल। जैसे हम तेल को लो और पानी में डाल दो, देखना तेल क्या होगा, छोटे छोटे टुकड़ों में, छोटे छोटे ड्रॉपलेट के फॉर्म में टूट जाएगा। उसी को हम क्या बोलते हैं? मिसेल्स बोलते हैं। उसी को हम क्या बोलते हैं? मिसेल्स बोलते हैं। Bile also active lipase enzyme. Bile क्या एक्टिव, एक्टिवेट करता है? किसको एक्टिवेट करता है? लाइपेज एंजाइम को भी एक्टिवेट करता है। ब्रूनर्स ग्लैंड सब म्यूकोसा ग्लैंड में पाई जाती हैं। जो ब्रूनर्स ग्लैंड्स होती है ना, एक ब्रूनर्स ग्लैंड्स होती है जो कि इंटेस्टाइन के सब म्यूकोसा में पाई जाती है, जो कि तीसरी लेयर होती है, उसमें पाई जाती है Brunner's gland. Brunner's gland intestine के सब म्यूकोसा में पाई जाती हैं। अब आते हैं प्रोटीन, पेप्टोन्स या प्रोटीएज। पेप्टिन, प्रोटो, पेप्टोन्स या प्रोटीएज पर काम करता है ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन या कार्बोक्सी पेप्टाइडेजेज। कौन काम कर रहा है? ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन, कार्बोक्सी पेप्टाइडेजेज, ये काम करते हैं और डाईपेप्टाइड्स में कन्वर्ट कर देते हैं, जो कि ये पेनक्रियाटिक जूस में पाए जा रहे थे। अब आते हैं स्टार्च। स्टार्च पे काम करता है सलाइवरी एमाइलेज, जिसका पीएच 6.8 होता है। स्टार्च को कन्वर्ट करेगा मल्टोज में, मल्टोज पे काम करेगा मल्टेज और कन्वर्ट करेगा ग्लूकोज और ग्लूकोज में। जो स्टार्च होता है वो पॉलीसेकेराइड होता है। कौन सा सेकेराइड? पॉलीसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड। और मल्टोज कौन सा होता है? डाईसेकेराइड होता है, डाईसेकेराइड होता है। मतलब ये 10 से ज़्यादा यूनिटों में तोड़ा जा सकता है, ये 2 से 10, लेकिन इसको नहीं तोड़ा जा सकता, ये मोनोसेकेराइड्स होते हैं। तो स्टार्च पॉलीसेकेराइड होता है, मल्टोज डाईसेकेराइड होता है। मल्टोज पे काम करता है मल्टेज, जिससे ग्लूकोज और ग्लूकोज बनते हैं, जो कि मोनोसेकेराइड होते हैं। फैट पे काम करता है लाइपेज। फैट पे कौन एंजाइम करेगा? काम करेगा लाइपेज। फैट को किसमें? डाईग्लिसराइड में बना देगा। फैट पे काम करेगा लाइपेज, डाईग्लिसराइड बना देगा। और डाईग्लिसराइडेज इस पे काम करके मोनोग्लिसराइड बना देगा। अब फैट पे काम किया लाइपेज, डाईग्लिसराइड बना दिया, और डाईग्लिसराइड पे काम किया डाईग्लिसराइडेज, जो कि मोनोग्लिसराइड बना देता है। अब आते हैं न्यूक्लिक एसिड। जो हमारे न्यूक्लिक एसिड तो आप जानते ही हैं, डीएनए और आरएनए होता है, डीएनए और आरएनए होता है, उस पर काम करता है न्यूक्लिएज। न्यूक्लिक एसिड पे काम करता है न्यूक्लिएज, जिसको न्यूक्लियोटाइड में कन्वर्ट कर देता है। अब न्यूक्लियोटाइड पे काम करता है न्यूक्लियोसाइडेज, न्यूक्लियोसाइडेज काम करता है न्यूक्लियोसाइड बन जाते हैं। तो अब न्यूक्लियोसाइड, न्यूक्लियोटाइड के बारे में आप बायोटेक, बायो, मतलब उस वाले जेनेटिक्स वाले चैप्टर में पढ़ेंगे आप। तो न्यूक्लियोटाइड किससे किससे बने होते हैं? नाइट्रोजनस बेसिस से, प्रोटोज पेंटोज शुगर से और फास्फेट ग्रुप से। तो न्यूक्लियोटाइड किससे बने होते हैं? नाइट्रोजनस बेस से, पेंटोज शुगर से और फास्फेट से। इस पर काम करेगा न्यूक्लियोटाइड न्यूक्लियोटाइडेजेज काम और कन्वर्ट कर देगा न्यूक्लियोसाइडेजेज में। न्यूक्लियोसाइडेजेज किससे मिलकर बने होते हैं? नाइट्रोजनस बेसिस से और पेंटोज शुगर से। नाइट्रोजनस बेस होते हैं और पेंटोज शुगर होते हैं। जो नाइट्रोजनस बेसिस होते हैं दो प्रकार के होते हैं, प्यूरिन और पिरीमिडिन्स, प्यूरिन्स और पिरीमिडिन्स, प्यूरिन्स और पिरीमिडिन्स। अब आते हैं डाईपेप्टाइडेट। डाईपेप्टाइड होते हैं उस पर काम करता है डाईपेप्टाइडेजेज। डाईपेप्टाइड पे काम करेगा डाईपेप्टाइडेजेज, जो जिससे क्या बन जाएगा? अमीनो एसिड्स बन जाते हैं। आते हैं लैक्टोज, जो कि मिल्क में पाया जाता है। लैक्टोज किसमें पाया जाता है? मिल्क में पाया जाता है, मिल्क में पाया जाता है। लैक्टोज पे काम करेगा लैक्टेज, लैक्टेज लैक्टोज पे काम कौन करेगा? लैक्टेज, और कन्वर्ट कर देगा ग्लूकोज और गैलेक्टोज में, ग्लूकोज और गैलेक्टोज में। लैक्टोज पे काम करेगा लैक्टेज, ग्लूकोज और गैलेक्टोज में कन्वर्ट कर देगा। अब आते हैं सुक्रोज, सुक्रोज पे काम करेगा सुक्रेज, सुक्रोज पे कौन काम करेगा? सुक्रोज, मतलब कैटलिस्ट के रूप में यहाँ पे एक्ट करता है। सुक्रोज पे एक्ट करेगा सुक्रेज, काम कन्वर्ट करेगा ग्लूकोज और फ्रक्टोज में। फ्रक्टोज किसमें पाया जाता है? फलों में पाया जाता है। तो सुक्रोज पे काम करेगा सुक्रेज, ग्लूकोज और फ्रक्टोज में कन्वर्ट कर देगा, फ्रक्टोज फलों में पाया जाता है। डाइग्लिसराइड्स और मोनोग्लिसराइड्स ये क्या होते हैं? लिपिड होते हैं, समझो कि डाइग्लिसराइड और मोनोग्लिसराइड इस पे काम करता है लाइपेज। डाइग्लिसराइड और मोनोग्लिसराइड इस पे काम करेगा लाइपेज। लाइपेज एंजाइम होती है जो काम करती है और फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल में तोड़ देती है, फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल में तोड़ देती है। बायोमोलिक्यूल चैप्टर में ये सब अच्छे समझ में आएंगे। लाइपेज काम करेगा, फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल में तोड़ देंगे। नोट, जो सिंपल सब्सटेंस डाइजेशन के बाद बनते हैं वे जेजुनम और इलियम में एब्जॉर्ब हो जाते हैं। जो सिंपल सब्सटेंस है डाइजेशन के बाद बनते हैं ना, वो जेजुनम इलियम में क्या होते हैं? एब्जॉर्ब हो जाते हैं और अनडाइजेस्टेड सब्सटेंस लार्ज इंटेस्टाइन में चले जाते हैं। सबसे पहले माउथ में डाइजेस्ट होगा, जो माउथ में नहीं हुआ वो स्टमक में आएगा, स्टमक के बाद नहीं हुआ वो स्मॉल इंटेस्टाइन के जेजुनम और इलियम वाले भाग में आएगा, वहाँ पे अगर डाइजेस्ट नहीं हुआ तब लार्ज इंटेस्टाइन के भाग में जाता है। आते हैं देखते हैं digestion in large intestine. Large intestine में डाइजेशन किसका होता है? वाटर का होता है, मिनरल्स का होता है, ड्रग्स का मतलब मेडिसिन का होता है। वाटर, मिनरल्स, ड्रग्स और मेडिसिन का होता है। क्या सेक्रेट करती है? म्यूकस। सेक्रेट क्या करती है? म्यूकस। और सेक्रेट म्यूकस और हेल्प किसमें करता है? Lubrication of waste material, lubrication of waste material movement. आते हैं अनडाइजेस्टेड मटेरियल। जो अनडाइजेस्टेड मटेरियल है ना, जो फीसेस है वो किसमें जाता है? सीकम वाले भाग में। किसमें जाता है? सीकम वाले भाग में। और इलियोसिकल वाल्व के थ्रू, इलियोसिकल वाल्व के थ्रू किसमें जाता है? अच्छा सुनो, अनडाइजेस्टेड मटेरियल होता है ना, इलियोसिकल वाल्व के थ्रू जाता है किसमें? सीकम में। थोड़ा गड़बड़ लिखा गया है तो चलो आप लोग सही कर लेना। तो जो अनडाइजेस्टेड मटेरियल या फीसेस होता है वो इलियोसिकल वाल्व के थ्रू सीकम में जाता है और सीकम के बाद फिर कहाँ जाता है? रेक्टम में जाता है, जहाँ पे कुछ टाइम के लिए स्टोर होता है। उसके बाद एनस में जाता है, एनस के बाद इसके बाद बाहर निकाल दिया जाएगा। तो सबसे पहले अनडाइजेस्टेड मटेरियल कहाँ जाएगा? इलियोसिकल वाल्व के थ्रू सीकम में, फिर वहाँ से चला गया रेक्टम में, रेक्टम पे कुछ टाइम रुकेगा और एनस के थ्रू बाहर निकाल दिया जाएगा। अब तक जितनी भी प्रक्रियाएं हुई हैं वो सभी न्यूरल सिस्टम के देखरेख में हुई हैं। अब तक जितनी प्रक्रियाएं हम लोग पढ़े हैं ना वो सब न्यूरल सिस्टम के देखरेख में हुई हैं। कैलोरी वैल्यू क्या होती है? कैलोरी वैल्यू देखते हैं। कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट मतलब एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट यदि खाते हैं तो उसमें चार दशमलव एक किलो कैलोरी ऊर्जा पाई जाएगी। एक ग्राम प्रोटीन में पाँच तो और एक, एक ग्राम फैट में नाइन, तो ऐसे याद कर लो चार पाँच कितना हो जाएगा नौ, five four nine, five four nine, तो कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन फैट ऐसे आप याद कर सकते हैं। पाँच चार नौ नौ होता है तो चार पाँच नौ कर लो, मतलब एक ग्राम में इतना कैलोरी मिलता है, यानी चार दशमलव एक ग्राम में ए, मतलब एक ग्राम में चार दशमलव एक किलो कैलोरी कार्बोहाइड्रेट, जैसे एक किलो मतलब एक ग्राम, एक ग्राम यदि कार्बोहाइड्रेट है तो उसमें four point one kilo calorie मिलेगा। यदि एक ग्राम प्रोटीन है तो उसमें five point six five kilo calorie मिलेगा। यदि एक ग्राम फैट है तो उसमें nine point four five kilo calorie ऊर्जा मिलेगी। अब आते हैं एब्जॉर्प्शन ऑफ food. Food का एब्जॉर्प्शन, जो भाज वो जो भोजन पच चुका है, यानी जो food हमारा क्या हो चुका है, डाइजेस्ट हो चुका है, जिससे जो प्रोडक्ट मिला है, भोजन पचने के बाद जिस जो हमें के प्रोडक्ट, जो हमें प्रोडक्ट मिला है, जो हमें प्रोडक्ट मिला है, वो अब इंटेस्टाइनल म्यूकोसा लेयर में ब्लड और लिम्फ के द्वारा एब्जॉर्ब हो जाएगा। अब इंटेस्टाइन का जो म्यूकोसा लेयर है अंदर वाली ना, उसमें ब्लड और लिम्फ के द्वारा एब्जॉर्ब हो जाएगी। जो नहीं हम विलाई देख रहे हैं, विलाई के अंदर लैक्टियल्स वैक्टियल्स, उन्हीं में क्या हो जाएंगी, एब्जॉर्ब हो जाएंगी। Monosaccharide, glucose, amino acids, potassium ion, sodium ion, C L plus, C L minus होता है, सी एल प्लस नहीं होता है, सी एल माइनस होता है। आते हैं S C O three minus, ये सब इलेक्ट्रोलाइट्स है ना, मोनोसेक्राइड्स हो गया, ग्लूको-, ग्लूकोज हो गया, amino acids, potassium, sodium, chlorine, S C O three electrolytes, ये एब्जॉर्ब होते हैं किसके द्वारा, सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा। किसके द्वारा, सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा, जिसमें कि क्या होती है, प्रोटीन वोटीन की आवश्यकता नहीं होती है। अब आते हैं फैसिलिटेड डिफ्यूजन। फैसिलिटेड डिफ्यूजन, इसमें क्या होती है, प्रोटीन की आवश्यकता होती है, प्रोटीन मेम्ब्रेन की आवश्यकता पड़ती है। किसकी आवश्यकता पड़ती है, प्रोटीन मेम्ब्रेन के थ्रू, प्रोटीन मेम्ब्रेन के थ्रू ही याद कर लो, प्रोटीन मेम्ब्रेन के थ्रू। तो फैसिलिटेड डिफ्यूजन में कुछ ग्लूकोज और अमीनो एसिड्स, मतलब फैसिलिटेड डिफ्यूजन द्वारा कुछ ग्लूकोज और अमीनो एसिड्स का होता है। इसमें एक प्रोटीन मेम्ब्रेन की आवश्यकता पड़ती है। जैसे एक सेल से दूसरे सेल में जाता है ना, तो बीच में क्या पाया जाता है, सेल वॉल पाया जाता है। मान लो ये एक सेल हो गया, ये दूसरा सेल हो गया ना, और बीच में क्या पाया जाएगा, एक सेल वॉल होता है, सेल वॉल के सेल मेम्ब्रेन होगी, तो ऐसे ऐसे करके जाएगा, समझ लो। तो यही फैसिलिटेड डिफ्यूजन, इनमें एक मेम्ब्रेन पाई जाएगी, उसी के थ्रू जाएगा, प्रोटीन मेम्ब्रेन होती है। अब आते हैं फैटी एसिड और ग्लिसरॉल, जो कि वाटर में इंसॉल्युबल होते हैं। भाई वाटर में इंसॉल्युबल है तो इतना जल्दी तो पचेगा नहीं। जो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल हो गया वो इंसॉल्युबल होता है किसमें, वाटर में, जो कितना जल्दी पचता नहीं है। Not absorb in blood, जिससे ब्लड में क्या होगा, एब्जॉर्ब नहीं होता है, कन्वर्ट किसमें हो जाता है, मिसल्स में। आपको बोले ना कि एक गिलास लेना, उसमें पानी डालना, उसके ऊपर से थोड़ा तेल की बूंदें डालना और मिलाना उसे, देखना वो जो पा-, जो वाटर होगा ना, वो छोटे-छोटे और भागों में टूट जाएगा और छोटे-छोटे ड्रॉपलेट में टूट जाएगा, उसे मिसल्स बोलते हैं। तो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल हो गया, इंसॉल्युबल होती हैं वाटर में, और जो ब्लड में वो एब्जॉर्ब नहीं होती हैं, वो मिसल्स में कन्वर्ट हो जाती हैं, जो कि स्मॉल डॉपलेट, स्मॉल ड्रॉपलेट फॉर्म होती हैं। और अब चली जाती है इंटेस्टाइनल, इंटेस्टाइनल म्यूकोसा में। तो सबसे पहले फैटी एसिड ग्लिसरॉल इंसॉल्युबल होती है वाटर में, ब्लड में एब्जॉर्ब नहीं होती हैं, वो मिसेल्स बनती हैं और चली जाती है इंटेस्टाइनल म्यूकोसा में। अब इंटेस्टाइनल म्यूकोसा में इसे कन्वर्ट कर दिया जाता है किसमें, काइलोमाइक्रान्स में, काइलोमाइक्रान्स में। अब इनके ऊपर क्या होता है ना कि प्रोटीन क्लियर आ जाती है, जो मिसेल्स थी ना उनके ऊपर क्या आ जाती है, प्रोटीन क्लियर, जिसे काइलोमाइक्रान्स कहा जाता है। अब, अब क्या हो जाएगा, ये एब्जॉर्ब हो जाएंगे। अब क्या हो जाएंगे, एब्जॉर्ब हो जाएंगे, अब एब्जॉर्ब हो जाएंगे। अब देखते हैं माउथ में पाचन, माउथ में एब्जॉर्प्शन, पाचन नहीं एब्जॉर्प्शन है, पाचन दो भी बोलो, एब्जॉर्प्शन।
माउथ पे एब्जॉर्प्शन किसका होता है? ड्रग्स का होता है, स्टार्च का होता है और वाटर का होता है। माउथ में कितना कि किसका होता है? ड्रग, स्टार्च और वाटर। स्टार्च का कितना परसेंट होता है? स्टार्च का होता है थर्टी परसेंट। स्टार्च कितना होता है? थर्टी परसेंट। अब आते हैं स्टमक। स्टमक में क्या क्या होता है? वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है, शुगर का होता है, अल्कोहल का होता है, प्रोटीन का होता है मेनली, यानी कितना? साठ परसेंट। स्टमक में कितना हो गया? Water, sugar, alcohol, protein mainly about sixty percent. Sixty percent protein का पाचन स्टमक में होता है। स्मॉल इंटेस्टाइन जो कि प्रिंसिपल अंग होता है पाचन के लिए, एब्जॉर्प्शन के लिए, इसमें ग्लूकोज हो गया, फैटी एसिड्स हो गया, फ्रक्टोज हो गया, ग्लिसरॉल हो गया, अमीनो एसिड्स हो गया, यानी ये प्रिंसिपल अंग होता है, मतलब प्रिंसिपल आर्गन होता है, glucose, fructose, fatty acids, glycerols, amino acids का एब्जॉर्प्शन होता है। लार्ज इंटेस्टाइन में सबसे कम पाचन वाटर, मिनरल्स और ड्रग्स, वाटर, मिनरल्स और ड्रग्स, वाटर, मिनरल्स और ड्रग्स। अच्छा आप देख लीजिए, सही से दिख नहीं रहा होगा, नहीं दिख रहा होगा तो यहाँ पे प्रिंसिपल आर्गन होता है glucose, fructose, fatty acid, glycerol, amino acid. Assimilation क्या होता है? एब्जॉर्ब्ड सब्सटेंसेस के यूज करके जो टिश्यू और सेल्स होती है ना, वो क्या बनाती है? एटीपी बनाती है। यही प्रक्रिया एसिमिलेशन कहलाता है। जो खाना खाते हैं तो हमको एनर्जी मिलती है ना, तो किस प्रक्रिया द्वारा मिलती है? किस प्रक्रिया द्वारा मिलती है? एसिमिलेशन के द्वारा मिलती है। अब हम देख लेते हैं डिसऑर्डर्स क्या है, क्या क्या रोग होते हैं हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में। पहला होता है जॉन्डिस। पहला होता है क्या? जॉन्डिस। जॉन्डिस होता है पीलिया जिसको बोलते हैं, जो कि स्किन को, आई को क्या कर देता है? येलो कर देता है। स्किन और आई को येलो कर देता है। और इससे जॉन्डिस दो कारण होता है, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन के डिपोजिशन के कारण। जॉन्डिस दो कारणों से भी और होता है, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन के डिपोजिशन के कारण, जिससे स्किन और आई क्या हो जाती है? येलो हो जाती हैं। वोमिटिंग, उल्टी, दूसरा रोग क्या आंसर है? वोमिटिंग या उल्टी। Control by vomit centre of medulla, medulla में एक वोमिट सेंटर पाया जाता है, उसी के द्वारा वोमिटिंग को कंट्रोल किया जाता है। डिसऑर्डर, जैसे भोजन नहीं बाहर आ जाता है, खाते हैं कभी कभी ज़्यादा खा लेते हैं, नाक पे चढ़ा लेते हैं तो वापस आ जाता है, वही वोमिटिंग है। आते हैं डायरिया पे। डायरिया में लिक्विड फीसेस कम, मतलब जो मल होगा ना वो ज़्यादा लिक्विड के फॉर्म में निकलेगा। कैसा निकलेगा? लिक्विड फॉर्म में। कॉन्स्टिपेशन होता है, जो कि बाउल मूवमेंट इरेगुलर, जो हमारा जो जो मल त्याग करने का समय होता है ना वो इरेगुलर हो जाता है, टाइम टाइम से नहीं होता है, तो वही कॉन्स्टिपेशन हो गया। अब आते हैं इनडाइजेशन पे। इनडाइजेशन है अपाचन, not properly digestion of food. जैसे ये इसमें डाइजेशन फूड का प्रॉपर तरीके से नहीं होगा, जैसे हम स्पाइसी फूड और ज़्यादा खा लेते हैं तो इसी वजह से तेल वाला फूड ज़्यादा खा लेंगे तो इनडाइजेशन हो जाता है। अब आते हैं प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन पे। किस पे? प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन पे। डिफिशियंसी या protein and calorie in food, ये प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन होता है ना, प्रोटीन और कैलोरी की डिफिशियंसी डिफिशियंसी होता है। बांग्लादेश हो गया, साउथ अफ्रीका, इनमें देखा जाता है। बच्चों में बहुत बेकार ग्रोथ होता है, पेट फूल जाता है, स्किन नॉर्मल नहीं रहती है, सब आंखें बाहर आने लगती हैं। ऐसा डाउन सिंड्रोम में जो लक्षण होता है ना, वो भी इसमें भी देखने को मिलता है प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन में। तो ये डिफिशियंसी या प्रोटीन और calorie in food, deficiency या प्रोटीन कैलोरी इन फूड, ये क्या है? प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन है। मेरास्मस एक रोग होता है जो कि less than one year old किड्स, मतलब जो एक साल से छोटे बच्चे हैं उनमें देखने को मिलता है। ये भी प्रोटीन और कैलोरी की डिफिशियंसी से होता है और इसमें इरेगुलर स्किन हो जाएगा, थिन स्किन हो जाएगी, पतली हो जाएंगी और मेंटल, मेंटल, मेंटली वीक हो जाएंगे। और कैसा हो जाएंगे? मेंटली वीक हो जाएंगे। अब आते हैं क्वाशियोरकोर पे, क्वाशियोरकर पे, क्वाशियोरकर पे, जो कि प्रोटीन और कैलोरी की डिफिशियंसी से ये भी होता है। मेनली प्रोटीन की साथ कमी से क्वाशियोरकर होता है, मेनली प्रोटीन की कमी से एक से पाँच साल के बच्चों में देखने को मिलता है। तो आपको ये लेक्चर कैसा लगा हमें कि हमको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। ये मेरा पहला लेक्चर था अभी, और नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलेंगे अगले वीडियो में आपको। आप बस कमेंट करके बता दीजिएगा कि आपको कौन सा चैप्टर का चाहिए। भाई टाइम बचाओ और मेहनत से पढ़ो, क्योंकि आप लोगों को डॉक्टर बनना है। तो चलो बंद करते हैं अब।